Asia cup के सुपर चार मुकाबले में कल यानी कि 23 सितंबर को india ने pakistan को 9 विकेट से हरा दिया। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुश्रुति और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स। वैसे तो अमूमन कहा जाता है कि india और pakistan का मैच हाई वोल्टेज मैच होता है, लेकिन यहाँ पर कल का मैच एक तरफा दिखाई दिया। आ, इस मैच के बारे में, इस पूरे आ, जितना भी सीरीज़ हुआ है अभी तक, जो दो मैचेस india और pakistan ने खेले हैं, इन सब पे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे स्पोर्ट्स एडिटर जुड़ रहे हैं। Welcome Abhilash.
Thank you Shruti, कैसी हैं आप?
अच्छी हूँ, thank you. Abhilash, जैसे कि हमने अभी मैंने ही ये चीज़ बोली कि uh, india और pakistan का मैच जो है काफ़ी हाई वोल्टेज मैच होता है, लेकिन कहीं ना कहीं कल का मैच एक तरफा दिखाई दिया है, क्योंकि pakistan के एक्स प्रेसिडेंट जो थे परवेज़ मुशर्रफ, वो शायद ये दूसरी बार हुआ था कि वो स्टेडियम छोड़ के चले गए थे मैच ख़त्म होने से पहले ही।
हम्म। अ, देखिए अब अ, मुशर्रफ जी की क्या सोच है वो ये तो वही जाने, लेकिन अ, ठीक है, एक तरफा मुकाबला ज़रूर जीता भारत ने, लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर भारत ने बेहतर खेला, इस वजह से मुकाबला एक तरफा हुआ।
बिल्कुल।
ये पाकिस्तानी टीम वो पाकिस्तानी टीम नहीं लग रही थी जो पिछले एक साल से परफॉर्म करती आई थी या जिसने चैंपियंस ट्रॉफी में भारत को मात दी थी।
हम्म।
भारतीय टीम को आप एक ख़राब दिन पर हरा सकते हैं, लेकिन अगर स्किल्स और टैलेंट की बात की जाए तो आप भारतीय टीम को हर मैच में तो नहीं हरा सकते, क्योंकि जिस तरह से बिना विराट कोहली के टीम लगातार खेल रही है, लगातार चार मैचेस इस टूर्नामेंट में जीत लिए हैं और अब अफगानिस्तान वाला मैच जो है वो महज एक औपचारिकता रह गया है।
बिल्कुल।
यहाँ पर पाकिस्तानी टीम को बहुत कुछ सोचने की ज़रूरत है। मैच के बाद कप्तान सरफराज ने खुद कहा कि हमारे लड़कों ने उतना अच्छा खेल नहीं दिखाया क्योंकि हमारी बल्लेबाजी उतनी अच्छी नहीं हो रही है। अ, फिर उसके बाद उनसे पूछा गया कि टॉस जीतकर आपने जो बल्लेबाजी का फैसला किया था, क्या वो फैसला सही था? उन्होंने कहा कि फैसला बिल्कुल सही था, हमें शुरुआत में विकेटें चाहिए थी भारत के खिलाफ जो हमें नहीं मिल पाई और हमारे गेंदबाज उस लय में जो है गेंदबाजी नहीं कर पा रहे थे। उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा और शिखर धवन की कुछ स्किल भी काम आई, क्योंकि जिस तरह से वो बल्लेबाजी कर रहे थे, जिस तरह से एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे, तो ऐसा लग रहा था कि मुकाबला जो है वो ज़्यादा लंबा नहीं खींचेगा और शायद वही हुआ।
हम्म।
रोहित शर्मा और शिखर धवन ने अपनी शानदार बल्लेबाजी दिखाई और भारत जो है वो फाइनल में प्रवेश कर गया।
अभिलाष, हमने हमेशा से ये बात की है कि अगर हमारे टॉप थ्री बल्लेबाज चल जाते हैं पंद्रह ओवर तक, तो फिर हमारे जो बैट्समैन हैं जो उसके बाद आते हैं उन्हें कहीं ना कहीं बहुत आसान, आसानी हो जाती है कि उन्हें रन स्कोर करना, उनको पता रहता है कि अच्छा ठीक है इतने स्कोर आ चुके हैं, अब हमें इतना स्कोर करना है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो कि सबसे बड़ी पार्टनरशिप हुई है शिखर धवन और रोहित शर्मा के बीच।
जी।
तो कहीं ना कहीं इन दोनों का चलना हमारी टीम के लिए एक फ़ायदेमंद है और इसको वर्ल्ड कप के हिसाब से भी देखिए।
देखिए, वर्ल्ड कप की टीम में तो आप ये सोच लीजिए कि जो टॉप थ्री हैं, विराट कोहली, शिखर धवन और रोहित शर्मा, इनको तो शायद अब कोई हिला नहीं रहा है, क्योंकि अब यहाँ से बीस मैचेस और बाकी रह गए हैं भारत के लिए।
बिल्कुल।
अगर बात की जाए यहाँ पर शुरुआती ओवरों की, तो यहाँ पर कल दोनों कप्तानों को मैं सुन रहा था, दोनों कप्तानों ने यही कहा कि हमने सोचा कि हम 10 ओवर तक बैटिंग कर लें, ये रोहित शर्मा ने कहा, और सरफराज ने कहा कि अगर हम उनके विकेटें निकाल देते, दो तीन विकेटें निकाल देते तो हम मैच में बन सकते थे, क्योंकि सबको पता है कि दुबई के पिच में नया बल्लेबाज जब बैटिंग करने आता है तो उसके ऊपर बहुत प्रेशर होता है, एकदम से रन बनाने जो हैं वो ईजी नहीं होते हैं, क्योंकि बॉल पुराना हो जाता है।
हम्म। हम्म।
नई गेंद से अगर आपने 10 ओवर सर्वाइव कर लिया, जो कि कल भारत ने बेहतरीन तरीके से किया था, 10 ओवर में करीब 50-55 रन बोर्ड पर लगा दिए थे, तो अब उसके बाद उनको आराम से खेलना था, जस्ट स्कोर कार्ड चलाना था, स्कोर बोर्ड चलाना था, और वही किया।
हम्म।
और उसके बाद जब एक मोमेंटम हासिल जब कर लिया उन्होंने, तो उसके बाद इन्होंने अपना फ्लो पकड़ लिया, और फ्लो पकड़ने के बाद बेहतरीन शॉटें दिखनी शुरू हुई। तो यही बात होती है कि अगर भारतीय ओपनर्स, स्पेशली जो भारतीय बल्लेबाज हैं, ये हमने इंग्लैंड में भी देखा है, ऑस्ट्रेलिया में भी देखा है, इनको अगर आपने पंद्रह ओवर दे दिए या दस से पंद्रह ओवर के बीच इनकी एक ही विकेट गिरी रही, तो ये आपकी टीम के खिलाफ कितना भी स्कोर खड़ा कर सकते हैं, स्पेशली रोहित शर्मा और शिखर धवन, क्योंकि ये इस तरह के कॉम्प्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को, इतनी अच्छी पार्टनरशिप बनाते हैं कि दूसरी टीम को ज़रूरत महसूस होती है कि भाई हम अब यहाँ पे मैच निकालें कैसे।
हम्म।
आपका सबको मालूम है कि भारत का मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा वीक है अभी, और टॉप थ्री जो है सबसे बेस्ट है।
वीक है।
आप टॉप थ्री को ही आउट नहीं कर पाएंगे तो फिर आप शायद भारतीय टीम से जीत नहीं सकते कभी भी।
अभिलाष, यहाँ पर हम अपनी बैटिंग लाइनअप की बात कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पाकिस्तान से जो सबसे बड़ी गलती हुई है वो हुई है उनकी बॉलिंग टीम से, कि उनके बॉलर्स जो है विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं।
जी।
एक ऐसी पिच पे जहां भारतीय टीम जो है सात विकेट आपकी टीम का निकाल ले रही है। ठीक है, आपकी बल्लेबाजी खराब हुई है, लेकिन हम अपने बॉलर्स से जो है कोई भी क्रेडिट नहीं छीन सकते, उन्होंने बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी की है।
हम्म। देखिए, बॉलिंग बहुत अच्छी हुई है, और सबसे बड़ी बात है श्रुति की यहाँ पर फील्डिंग भी भारत की बहुत बहुत ज़्यादा बेहतर है, बहुत ज़्यादा एक अव्वल दर्जे की फील्डिंग हमने कल देखी है। और पाकिस्तान की हार में कल इनके फील्डर्स का भी बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि करीब आठ कैचेस छोटे हैं कल भी, और रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ी के अगर आप तीन से चार कैचेस छोड़ेंगे तो शायद परिणाम यही होगा, और इससे भी बुरा हो सकता था।
दो। हम्म।
नौ विकेट से हार यहाँ पर दुबई की पिच पे अगर हुई है तो ये वन ऑफ the best जिसे हम कहते हैं भारत का परफॉर्मेंस, और कहीं ना कहीं अब पाकिस्तान को संभलना पड़ेगा। ये वही टीम है जो एक महीने पहले जिनके बारे में बात की जा रही थी कि पिछले एक साल में इस टीम ने सबसे ज़्यादा रन आउट किए हैं, सबसे बेहतरीन फील्डिंग है पाकिस्तान की, लेकिन अब वही प्लेयर्स imam ul haq, मोहम्मद नवाज, ये मतलब एक नॉर्मल कैच भी इस तरह से छोड़ रहे थे, ऐसा लग रहा था कि इनको मैच में इंटरेस्ट ही नहीं है।
हम्म।
तो जब आप इस तरह के कैचेस छोड़ेंगे तो आप मैच कभी बना नहीं पाएंगे। हालांकि पाकिस्तान का अगला मैच बांग्लादेश के साथ है, उस बारे में अब देखते हैं उस मैच में क्या होगा, लेकिन यहाँ पर भारतीय टीम की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। यहाँ पर भुवनेश्वर और बुमराह पाकिस्तान के गेंदबाजों से ज़्यादा बेहतर नजर आ रहे हैं।
हम्म।
पाकिस्तान की गेंदबाजी की हमेशा हमने बात की है, लेकिन ये अलग दिख रहा है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि भारतीय गेंदबाज अलग पिच पर गेंदबाजी कर रहे हैं और पाकिस्तानी गेंदबाज अलग पिच पर गेंदबाजी कर रहे हैं। ये बात सरफराज ने भी कही है। सरफराज ने कहा कि हमें तो पिच समझ नहीं आ रही, पिच जो है भारतीय बल्लेबाजों के लिए बिल्कुल ईजी हो जाती है और ये सबको पता है कि शाम को बैटिंग करना जो है वो ईजी हो जाता है, लेकिन अगर आप अपनी स्किल और थोड़ा सा मोमेंटम नहीं रखेंगे तो यही आपको भारी पड़ जाता है जब आप दो तीन विकेटें खो देते हो। तो भारत के साथ अभी तक चार मैचेस में तो ऐसा नहीं हुआ है, हम उम्मीद करेंगे कि फाइनल में भी ऐसा ना हो। अगर फाइनल में ऐसा नहीं हुआ तो भारतीय टीम आसानी से एशिया कप को जीतेगी।
अभिलाष बैटिंग की बात कर रहे थे तो मुझे लगता है कि सरफराज अहमद को अपनी बैटिंग लाइनअप पे भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर shoaib malik को छोड़ दें तो उनके अलावा इस पूरे टूर्नामेंट में किसी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। कल सरफराज अहमद ने 44 के आसपास रन किए थे, बट क्या सिर्फ shoaib malik के चलने से पाकिस्तान टीम एशिया कप या फिर वर्ल्ड कप का जीतना सोच सकती है?
देखिए श्रुति, पाकिस्तान का जो मिडिल ऑर्डर है वो shoaib malik के इर्द गिर्द घूमता है। हम सब जानते हैं कि fakhar zaman, बाबर आजम, ये लोग अगर चलते हैं तो ये लंबी पारी खेलते हैं। फिर उसके बाद फिर वही india वाला हिसाब किताब है कि अगर आपके टॉप थ्री चलेंगे तो आप मैच जीतेंगे। लेकिन यहाँ पर आपके पास जब तीन, चार और पाँच नंबर की जो बात आती है, सरफराज अहमद से हम इस वजह से उम्मीद नहीं करते क्योंकि पिछले एक डेढ़ साल में उन्होंने कप्तानी तो अच्छी की है लेकिन फिनिशर के रूप में वो भूमिका नहीं निभाई। कई लोग जो है धोनी से कंपेयर करते हैं, लेकिन मैं तो अभी भी यही कहूँगा कि सरफराज अहमद एक अलग किस्म के कप्तान है।
हम्म।
ऐसा नहीं कि कप्तान बुरे हैं, कप्तान अच्छे हैं, लेकिन अगर बल्लेबाजी शैली और फिनिशर की बात की जाए तो महेंद्र सिंह धोनी के आगे अभी वो कहीं नहीं है, कहीं भी स्टैंड नहीं करते हैं, क्योंकि धोनी को पता है कि हमें कितना स्कोर आगे लेकर जाना है, कितना टारगेट रखना है और किस तरह से बल्लेबाजी करनी है।
हम्म।
अगर धोनी आखिरी तक रहते हैं तो वो मैच जिता कर जाते हैं और कई दफ़ा उन्होंने ऐसा किया भी है। यहाँ पर सरफराज के साथ दिक्कत यह है कि आपको स्टार्ट तो अच्छा मिलता है, आप पार्टनरशिप बिल्ड कर लेते हो।
हम्म।
कल भी एक अच्छी पार्टनरशिप बिल्ड हुई, 107 रनों की पार्टनरशिप हुई shoaib malik के साथ, लेकिन उसके बाद आपने एक ऐसा ऑर्डिनरी शॉट खेला जब आपको पता है कि आपकी टीम मझधार में फंसी है, आप कप्तान हो, आप थोड़ा सा 200 तक लेकर जाते हैं स्कोर को, उसके बाद आप लंबी शॉटें खेलते हैं, क्योंकि उस उस समय करीब सत्रह से अठारह ओवर बचे थे, हम लगातार मैच देख रहे थे, अपडेट भी दे रहे थे नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स पे।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर आपको भी मोमेंटम को अपने साथ लेकर चलना पड़ेगा। अब आप ये सोचेंगे कि हम रन रेट बढ़ा लेंगे, क्योंकि भारतीय टीम का भी स्कोर बहुत ज़्यादा नहीं था बीस ओवर तक, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपनी, उनके पास विकटें बच गई थी तो उन्होंने अपनी शॉट्स खेलना शुरू किया।
हम्म। बिल्कुल।
उन्हें लगा कि अब हम यहाँ से मैच निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे बल्लेबाज इतने हैं कि कम से कम अस्सी से सौ रन तो वो बना ही सकते हैं।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर वो मोमेंटम हासिल करने की बहुत ज़रूरत है और स्पेशली fakhar zaman ने बड़ा डिसअपॉइंट किया है इस पूरे एशिया कप में। साथ ही imam ul haq ने छोटी टीमों के खिलाफ तो स्कोर किया है, लेकिन अब बड़ी टीमों के खिलाफ स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, तो शायद पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी कमजोरी की बात है।
बिल्कुल, क्योंकि बैट्समैन का चलना भी जो है पाकिस्तान की टीम के लिए काफ़ी अच्छा माना जाएगा।
बिल्कुल।
आ, आपने अभी बात की धोनी की, एज अ कैप्टन हम सबने देखा है कि धोनी बहुत अच्छे रहे हैं।
और इवन जब वो कैप्टन नहीं है तो कल भी उनके कुछ डिसीजंस ऐसे थे, जैसे कि बॉल जो है किधर साइड फेंकनी है, उन्होंने पहले ही फील्डर को बता दिया था कि आपको बॉलर साइड पे फेंकनी है, आपको इधर नहीं फेंकनी है। तो कहीं ना कहीं वो जो गेम उनका जिस हिसाब से वो स्ट्रैटेजी प्लान करते हैं, उन्होंने एक जैसे आपने कल भी बोला था धोनी रिव्यू सिस्टम, उन्होंने एक और किया था और वो भी बैट्समैन आउट ही हुए थे।
डीआरएस
तो आ, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस टीम को अभी भी धोनी की ज़रूरत है।
बिल्कुल धोनी की ज़रूरत तो है, अब बिना धोनी के तो अब विश्व कप के बारे में तो सोचिए ही मत, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी का दिमाग इतना तेज चलता है विकेटों के पीछे से।
बिल्कुल।
रोहित शर्मा खुद जाते हैं, इतना डिस्कस करते हैं, कल भी हमने देखा, इससे पहले मैच में भी देखा, विराट कोहली भी सजेशन लेते हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी का रहना बड़ा ज़रूरी है और अगर वो मैदान पर रहते हैं, वो रन स्कोर करें या ना करें, कम से कम एक वो मोमेंटम पकड़ा देते हैं टीम को। कल भी उन्होंने imam ul haq का विकेट लिया, ऐसा लग रहा था कि pakistan एक अच्छा स्टार्ट ले चुका है, उसके बाद उन्होंने तुरंत रिव्यू के लिए कहा चहल को और चहल ने रिव्यू लिया और वो जो है डिसीजन आपके फेवर में आया।
हम्म। बिल्कुल।
तो एक होता है कि एक बड़ा खिलाड़ी बड़ा तभी बनता है जब वो कुछ इस तरह की बड़ी चीज़ें करता है।
हम्म।
शाकिब वाला, बांग्लादेश वाले मैच में हमने देखा शाकिब के विकेट जो है महेंद्र सिंह धोनी ने दिलवाई। तो इनका रहना क्रीज पर बहुत ज़रूरी है। और रोहित शर्मा ने मैच के बाद कहा भी था कि मैं सभी खिलाड़ियों को क्रेडिट देना चाहता हूँ जो ग्यारह खिलाड़ी थे, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं से परफॉर्मेंस दी है, इस वजह से भारतीय टीम विनिंग साइड पर पहुंची है।
बिल्कुल। बिल्कुल अभिलाष, और इवन अब जो अफगानिस्तान के साथ मैच है, हालांकि वो बस एक औपचारिकता रह गई है क्योंकि भारत जो है फाइनल में पहुंच गया है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी विनिंग स्ट्रीक को इंडिया मेंटेन करना चाहेगा।
हम्म। बिल्कुल मेंटेन करना चाहेगा। मुझे लगता है कि रोहित शर्मा अगले मैच में थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट भी करेंगे श्रुति, क्योंकि प्लेयर्स को रेस्ट देना बड़ा ज़रूरी है।
हम्म।
अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। हांगकांग के खिलाफ जैसे हमने देखा था थोड़ा सा चेंज उन्होंने जो दिखाया था, तो अगले मैच में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिल सकते हैं अफगानिस्तान के खिलाफ, क्योंकि भारत फाइनल की तैयारी करेगा, थोड़ा सा प्लेयर्स को गैप मिल जाएगा अट्ठाईस तारीख के लिए, तो बहुत ज़रूरी है थोड़ा सा आप रेस्ट कराइए और बाकी अपनी बेंच स्ट्रेंथ भी टेस्ट कर लीजिए।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि अभिलाष ने बताया कि कैसे हमारी भारतीय टीम कितनी स्ट्रांग होती जा रही है और कैसे अफगानिस्तान के साथ आ, हो सकता है रोहित शर्मा एक्सपेरिमेंट भी करना चाहें। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए हमारे स्पोर्ट्स चैनल से जुड़े रहिए और एशिया कप के सारे अपडेट्स हमारे चैनल पे ज़रूर देखिए। फिलहाल हमारे हम हमें दीजिए इजाज़त और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। Thank you.